हाय एवरीवन, आज मैं आपके लिए लेकर के आई हूँ रसमलाई की रेसिपी। ये इंस्टेंट बन जाती है, जब आपका मन हो आप फटाफट इसे बना सकते हैं। इसमें कोई भी झंझट नहीं है और सिर्फ हम इसे एक गिलास दूध से बनाने वाले हैं। तो चलिए शुरू करते हैं आज की रसमलाई की रेसिपी। तो यहाँ पर हमने एक गिलास दूध लिया है। अब हम चलते हैं गैस की तरफ। तो यहाँ मैंने रखी है कढ़ाई। कढ़ाई में मैं डाल रही हूँ एक चम्मच देसी घी। घी जब मेल्ट हो जाए तब हम इसमें डालेंगे करीब आधा कप दूध। बाकी दूध को हम बाद में इस्तेमाल करेंगे, तो इसको हम अच्छे से चला लेते हैं ताकि थोड़ा सा दूध जो है गर्म हो जाए। अब हमने यहाँ पर लिया है आधा कप मिल्क पाउडर और मिल्क पाउडर को हम इसमें डालेंगे, लेकिन थोड़ा-थोड़ा करके ही डालेंगे ताकि इसमें लम्स ना पड़े, इकट्ठे आपको नहीं डालना है। अब हम इसको लगातार चलाएंगे और अब आप इसको लगातार चलाते जाइए जब तक कि ये जो मिश्रण है ये थोड़ा सा थिक ना हो जाए, गाढ़ा ना हो जाए। तो करीब हमें आधा से एक मिनट ही लगेगा और ये मिश्रण गाढ़ा होना शुरू हो जाएगा।
क्या मम्मी? जैसे खड़ी चीनी डालो मिल्क पाउडर में तो दूध फट जाएगा।
तो ये देखिए काफ़ी स्मूथ हो चुका है।
पक्का बताओ। काहे हमने तुम्हें कही थी पीस के।
तो ये देखिए फ्रेंड्स, जो मिश्रण है काफ़ी गाढ़ा हो चुका है इस तरह से। अब हमने जितना भी दूध बचा करके रखा था उस दूध को भी हम अब डाल देंगे और इसको हम अच्छे से मिक्स करेंगे। तो अभी आपको लग रहा होगा जैसे इसमें लम्स पड़ चुके हैं, लेकिन परेशान मत होइए, ये चलाते चलाते अपने आप ख़त्म हो जाते हैं। तो अब मैं इसमें डाल रही हूँ दो चार धागे केसर के। ये ऑप्शनल है, आप नहीं डालना चाहते ना डालें। थोड़ा सा मैं कुटी हुई इलायची पाउडर डाल रही हूँ और इनको मैं अच्छे से मिक्स कर लेती हूँ, क्योंकि मार्केट की जो रसमलाई होती है उसमें केसर डाला रहता है, केसर का फ्लेवर रहता है, इसलिए मैंने यहाँ पर केसर डाली है। तब हम इसको लगातार चलाएंगे तो आपको इसको करीब तीन मिनट तक और चलाना पड़ेगा। लगभग तीन मिनट बाद ये गाढ़ा हो जाएगा दूध। तो अब हम इसमें चीनी और डाल देते हैं और चीनी डालने के बाद अब हम इसको तीन से चार मिनट तक लगातार चलाएंगे। या आप धीमी आंच कर दें तो इसको बिना चलाए ऐसे ही छोड़ दीजिए, तो ये धीरे-धीरे पकते हुए गाढ़ा हो जाएगा। लेकिन आप तेज़ आंच बिल्कुल ना करें क्योंकि मिल्क पाउडर है, वरना लग जाता है कढ़ाई में। तो ये देखिए दूध जो है गाढ़ा हो चुका है। रसमलाई में ऐसे ही दूध का इस्तेमाल किया जाता है, गाढ़े दूध का। तो ये देखिए इस हिसाब से हमने इसका दूध बना लिया है। अगर आप और भी गाढ़ा दूध पसंद करते हैं रसमलाई में रबड़ी जैसा, तो आप इसको और भी गाढ़ा कर सकते हैं। तो इसको हम ठंडा होने देते हैं जब तक हम अपनी अगली तैयारी कर लेते हैं। तो यहाँ पर मैंने चार ब्रेड ली हैं जिनकी मैंने किनारी निकाल दी है। ब्रेड आप बिल्कुल ताज़ी लीजिए, सॉफ्ट ब्रेड होना चाहिए। तो चलिए हम एक प्लेट लेते हैं और इसमें हम आधा कप दूध और डालते हैं। बिल्कुल आधा कप से कम ही हमने दूध लिया है।
अब मैंने यहाँ पर ली है थोड़ी सी ड्राई फ्रूट्स जिनको मैंने कद्दूकस कर लिया था। ड्राई फ्रूट्स में मैंने पिस्ता और काजू लिए हैं, इनको मैंने कद्दूकस कर लिया है, बारीक चूरा बना लिया उसका। तो अब ब्रेड को हम दूध में इस तरह से डिप करेंगे और पलट कर भी डिप कर देंगे इस तरह से, ताकि ये अच्छे से दूध इसमें भर जाए। और हम इसको हाथों की मदद से हल्के हल्के हाथों से आपको प्रेस करना है, ताकि इसका जितना एक्स्ट्रा दूध है वो सारा निकल जाए। प्रेस करने के बाद अब हम इसके बीच में स्टफिंग करेंगे। जो हमने ड्राई फ्रूट्स रखे थे और बीच में मैं एक किशमिश भी रख देती हूँ। आपका मन हो तो आप भर सकते हैं, ना मन हो तो बिना स्टफिंग की इसको बना सकते हैं। तब इसको हम दोनों हाथों से लड्डू जैसा शेप देने की कोशिश करेंगे। जैसे लड्डू होता है ना, उस शेप में हम इसको बनाएँगे। ये देखिए, इस तरह से बनाया है। अब हम इसको थोड़ा चपटा कर लेंगे। तो हमने इसको चपटा कर लिया है, जिस शेप में रसमलाई होती है उस शेप में इसको हमने बना लिया है। आप चाहे तो इसको गोल भी रख सकते हैं या जो शेप देना चाहें उस हिसाब से दे सकते हैं। तो इस तरह से मैं दूसरी ब्रेड भी ले लेती हूँ और इससे सारा एक्स्ट्रा दूध निकाल करके इसमें बीच में फिर से ड्राई फ्रूट्स की स्टफिंग करके इसको हम बंद कर देंगे। तो इसकी हमने जो फिलिंग की है, इससे बहुत अच्छा टेस्ट आता है रसमलाई का। तो ये देखिए, इसको भी मैंने लड्डू जैसा शेप दे दिया है और इसको हल्का सा चपटा कर दिया है। ये देखिए, हमारी दूसरी रसमलाई भी बन करके तैयार हो चुकी है। इस तरह से हम आ, सभी रसमलाई बना करके तैयार कर लेंगे। तो ये देखिए, मैंने चारों ब्रेड की रसमलाई बना ली है। तो अब हम देख लेते हैं जो हमने दूध बना करके रखा है वो ठंडा हुआ या नहीं। तो दूध ठंडा हो चुका है और पहले से थोड़ा सा और गाढ़ा हो गया है, ये आप देख सकते हैं। तो चलिए हम प्लेटिंग कर लेते हैं। तो एक प्लेट में हमने रसमलाई को रखा है। आपको जिस प्लेट में भी इसको सर्व करना हो आप उसमें रसमलाई रखें और ऊपर से जो दूध हमने बना करके रखा था उसको आप डाल दीजिए। तो इस रसमलाई को आप ताज़ा ही बनाइए, जैसे आपको आज खाना है तो आप आज ही बना लें या फ्रिज में रख करके आप इसको दो दिन तक स्टोर भी कर सकते हैं। दो से ज़्यादा दिन के लिए स्टोर ना करें क्योंकि ब्रेड हो सकता है कि थोड़ा सा टेस्ट चेंज हो जाए। तो इस तरह से मैंने देखिए रसमलाई बना ली है और प्लेटिंग कर ली है इसकी और हमने यहाँ पर पिस्ता काट करके रखे हुए थे। तो पिस्ता से हम रसमलाई को बढ़िया सजा देंगे। आप केसर भी डाल सकते हैं ऊपर से। तो ये देखिए हमारी बहुत बढ़िया ब्रेड की रसमलाई बनकर के तैयार हो गई है, जो फटाफट बन जाती है। केवल 10 से 15 मिनट में पूरी रसमलाई बनकर के तैयार हो गई है। बिल्कुल भी टाइम नहीं लगता है। तो चलिए मैं आपको इसको काट करके दिखा देती हूँ कि ये कितनी सॉफ्ट है। ये देखिए आप छू कर ही समझ सकते हैं कि ये कितनी ज़्यादा सॉफ्ट है। खाने में भी बहुत अच्छी लगती है। तो मैं इसको तोड़ करके आपको दिखा रही हूँ। ये देखिए कितनी सुपर सॉफ्ट हमारी रसमलाई बनी है। तो आप भी इस रसमलाई को ज़रूर ट्राई करें और कैसी बनी मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएँ। आपको बहुत टेस्टी लगेगी। तो आप फ्रेंड्स कैसा लगा आपको वीडियो? वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को करिएगा लाइक, शेयर, चैनल को करिएगा सब्सक्राइब, फेसबुक पेज को करिएगा लाइक। फिर मिलते हैं फ्रेंड्स अपनी अगली रेसिपी के साथ। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।